एक तरफ पीएम मोदी ने राष्ट्रपति पुतिन को फोन लगाया और आपको बता दें क्या समंदर में बहुत बड़ी हलचल मचने वाली है, तो वहीं दूसरी तरफ डॉक्टर एस जयशंकर ईरान पहुंचे और ईरान से बहुत बड़ी खबर निकलकर आई है। स्क्रीन पर डॉक्टर जयशंकर की एक आर्टिकल देख रहे हैं आप, जिसमें इन्होंने कहा था एक इंटरव्यू के दौरान हाल फिलहाल में ही कि खेल तो अभी शुरू हुआ है। अब इसका क्या मतलब है, कौन सा ऐसा खेल शुरू हुआ है? जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है। राष्ट्रपति पुतिन और पीएम मोदी की बातचीत ने कई देशों को टेंशन में डाल दिया है। सबसे पहले तो पाकिस्तान टेंशन में आया है, दूसरा डॉक्टर एस जयशंकर की वजह से चीन टेंशन में आया है और तीसरी सबसे बड़ी बात अमेरिका भी टेंशन में है। जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है, जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। CIS news network के इस एपिसोड में हमेशा की तरह कई सारी नई चीजें जानने को मिलेंगी। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। स्क्रीन पर एक ट्वीट देख सकते हैं आप। ये ट्वीट किसकी है? पीएम मोदी की। इन्होंने कहा कि मेरी प्रेसिडेंट पुतिन के साथ बहुत अच्छी बातचीत हुई, हमने कई सारी चीज़ों पर बातचीत करी और आगे हमने भविष्य में कौन-कौन से काम करने हैं उसके लिए रोड मैप को तैयार किया है। हमने कई ऐसी बातें भी करी जो रीजनल ग्लोबल इशू से रिलेटेड था। साथ ही साथ हमने रूस के प्रेसिडेंसी ब्रिक्स के लिए उस पर भी बातचीत करी। वैसे तो ये साधारण बात होती है, एक देश का राष्ट्राध्यक्ष दूसरे देश के राष्ट्राध्यक्ष को फोन करता है, लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ। सोशल मीडिया से लेकर इंटरनेशनल लेवल पर बराबर इस बात को मीडिया ने छापना शुरू कर दिया है। मीडिया का क्या कहना है कि दोनों के बीच में बातचीत हुई, दोनों ने एक दूसरे को बधाई दिया कि आगे तुम्हारा अच्छा हो, तुम भी चुनाव लड़ने वाले हो, हम भी चुनाव लड़ने वाले हैं। तो यहाँ पर दोनों दोस्त देशों ने एक दूसरे को शुभकामनाएं दी कि तुम भी जीत जाना, हम भी जीत जाएंगे। पर इसमें इतनी बड़ी क्या बात हुई? स्क्रीन पर यूएस न्यूज की एक आर्टिकल को देख सकते हैं। पुतिन और India के मोदी ने बातचीत करी है, एक दूसरे को विश किया है इलेक्शन का। ये क्रेमलिन ने छापा है, ये बात यूएस की मीडिया में भी छपी है। अब दुनिया इतना ज़्यादा नज़र क्यों रखे हुए है, तो आपको बता दें रूस में जो राष्ट्रपति के चुनाव हो रहे हैं उसमें कई सारी चीज़ें हो रही हैं, जैसे कि स्क्रीन पर देख सकते हैं बीबीसी की एक रिपोर्ट, रूस में बैन हो गया है एंटी वॉर कैंडिडेट जो कि पुतिन को चैलेंज करने वाली थी। पर असल मुद्दा क्या है, तो असल मुद्दा कई सारी चीज़ें हैं। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख सकते हैं। रूस और भारत के बीच में दोस्ती एक अलग लेवल पर जा रही है, ऐसा लग रहा है। स्क्रीन पर खबर ये है कि अभी सबसे बड़ी दिक्कत क्या होती है रूस और भारत के बीच में व्यापार करने में या तेल के कार्गो शिप को रूस को दुनिया भर में भेजने में, कि जो कार्गो शिप है वो ज़्यादातर कार्गो शिप किनके हैं, यूके के हैं, यूएस के हैं, यूरोपीय कंपनियों के हैं। तो इन्होंने अपने कार्गो शिप के ऊपर लगा दिया कि हम आपको इंश्योरेंस नहीं देंगे, आप हमारे कार्गो शिप को इस्तेमाल नहीं कर सकते हो। और ये रूस के तेल व्यापार में बहुत बड़ा बाधक बन रहा है, जिसकी वजह से रूस भारत को कह रहा है कि चलो हम दोनों मिलकर बनाते हैं कार्गो शिप और तुम दे देना इंश्योरेंस। अगर ऐसा हो जाता है तो इसका मतलब है यूके यूरोप की जरूरत नहीं पड़ेगी, रूस भारत अपना ही अंदाज में यहाँ व्यापार कर सकेंगे। आपको बता दें, आरटी की एक खबर देख सकते हैं और ये खबर हमने आपको पहले भी दी थी, जिसमें कहा था कि इसरो कई सारी चीजें करने वाला है और इसरो का एक बेहद महत्वपूर्ण प्रोग्राम है गगनयान प्रोग्राम। गगनयान प्रोग्राम के तहत इसरो मानव को भेजना चाह रहा है अंतरिक्ष में। और इसरो किसकी मदद ले रहा है, आपको बता दें, ये जो सूट है जिसको पहनकर ये जाएंगे अंतरिक्ष में, ये सूट मंगवाया जा रहा है रूस से। रूस से मदद ली जा रही है। और यहाँ पर कहीं ना कहीं नासा और अमेरिका को ये लग रहा है कि रूस के साथ क्यों नज़दीकियाँ बढ़ रही है। अब बड़ी बात ये है कि रूस के पास एक्सपीरियंस है, रूस के पास अंतरिक्ष में एक बहुत बढ़िया अनुभव है, जिसकी वजह से भारत रूस की तरफ ज़्यादा देख रहा है। खैर, ये तो रही राष्ट्रपति पुतिन और पीएम मोदी के बीच की बातचीत। लेकिन ये जो आर्टिकल आपने देखा, खेल तो अभी शुरू हुआ है, ऐसा लगता है जैसे कूटनीति बदल रही है। एक तरफ हमने देखा रूस के साथ हमारे पुराने रिश्ते ठीक होते हुए हम आगे बढ़ रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ इस एक वीडियो को देखिए। इस वीडियो को रिलीज किया गया है ईरान के मंत्रालय के द्वारा। ईरान के मंत्रालय ने इस पूरे वीडियो को रिलीज किया है। डॉक्टर एस जयशंकर से हमारी मुलाकात हुई, हमारे राष्ट्रपति की भी मुलाकात हुई, रईसी भी यहाँ पर मिले डॉक्टर एस जयशंकर से, और दोनों के प्रतिनिधि भी आपस में मिले। अब यहाँ पर सिर्फ क्या मिले या कोई बात भी हुई या कोई प्रॉफिट वाली बात हुई, तो भारत ईरान से कई मुद्दों के लिए इस वक्त मिल रहा है। पहला मुद्दा है chabahar पोर्ट। chabahar पोर्ट जिसे काफ़ी पहले भारत ने चाइना के प्रभाव को कम करने के लिए ईरान के साथ समझौता किया था, लेकिन यहाँ पर पंगे कब शुरू हो गए, जब अमेरिका का प्रतिबंध लगा और भारत ने ईरान से तेल खरीदना कम कर दिया, जबकि चाइना ने तेल खरीदना बरकरार रखा था। आपको बता दें, यहाँ पर भारत की एंट्री हुई और भारत यहाँ पर चाबहार के लिए बात कर रहा है। 10 सालों का कॉन्ट्रैक्ट चाबहार में फिक्स हो गया, यानी कि एक एग्रीमेंट बन गया है चाबहार पोर्ट को लेकर और 10 साल के लिए दोनों के बीच एग्रीमेंट हो चुका है इसके इस्तेमाल का। फिर ये भी बात हो रही है कि अगर कोई डिस्प्यूट होगा, कोई लीगल समस्या होगी जिसकी वजह से ये एग्रीमेंट रुका हुआ था कई सालों से, कि अगर हमारे बीच विवाद हुआ तो विवाद हल कहाँ पर होगा, तो अब ये तय किया गया है कि जो विवाद होगा वो विवाद हल किया जाएगा यूएई के कोर्ट में, ये भी फैसला लिया गया। वैसे आपको बता दें, चाबहार पोर्ट पर डील होना ये चाइना को बिल्कुल भी पसंद नहीं होगा, क्योंकि इसके आठ दिन पहले ही ईरान के तेवर भी चाइना की तरफ बदलते हुए दिखे हैं। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख सकते हैं। ईरान ने अभी अपने शिपमेंट्स को रोक लिया है जो चाइना की तरफ जाते थे तेल वाले शिपमेंट। क्यों रोका है? तो इसलिए रोका है कि इनका कहना है कि आप जो प्राइस दे रहे हो बहुत कम प्राइस है, इस प्राइस पर बात नहीं बनेगी। और ये खबर सारी मीडिया में छपी है, रॉयटर्स में भी इस खबर को आप देख सकते हैं। तो भारत की एंट्री यहाँ पर कुछ-कुछ रंग ला रही है। और एक बात और आपको बता दूं, स्क्रीन पर एक वीडियो देख रहे हैं आप, दरअसल ये वीडियो उस ट्वीट का वीडियो है, डॉक्टर एस जयशंकर ने वहाँ की सारी गतिविधियों को ट्वीट किया है। अब जो ये ट्वीट हो रहा है, इस ट्वीट में आप देख सकते हैं जो भाषा इस्तेमाल की गई है दो भाषाओं में किया गया है, एक तो इंग्लिश में और दूसरा ट्रांसलेट इसे पर्शियन में किया गया है। क्यों पर्शियन में ट्रांसलेट किया गया है? तो यहाँ एक दूसरे के सांस्कृतिक रिश्ते को बढ़ाने के लिए ये तय किया गया है कि फारसी भाषा को भी भारत के क्षेत्रीय भाषा में शामिल किया जाएगा, और ऐसा इसलिए है कि दोनों के बीच के रिश्तों को और मजबूती मिले। अब यहाँ पर सबसे ज़्यादा टेंशन में चाइना को देख लिया आपने, पाकिस्तान क्यों टेंशन में है? स्क्रीन पर आप ये तस्वीर देखिए। एक समय आरटी के द्वारा ये कहा गया था वेलकम टू द क्लब, और ब्रिक्स में पाकिस्तान को शामिल होने की बात थी। पीएम मोदी के बातचीत के बाद क्या ऐसा लगता है कि ब्रिक्स में पाकिस्तान की एंट्री आसान होने वाली है? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।